अगर बात करें उन्नीसवीं सदी के पहले के जापान की, तो जापान एक पिछड़ा हुआ मध्यकालीन देश था। उन्नीसवीं सदी के शुरू में ही प्रशांत महासागर में पश्चिमी देशों की हलचल बढ़ने लगी थी। जापान के समुद्र में रूसी, ब्रिटेन और स्पेन जैसे देशों के बड़े-बड़े समुद्री जहाज दिखने लगे थे। उस समय जापान का सम्राट केवल नाम मात्र का ही सम्राट था। यह सैनिक नेता, जिन्हें कि शोगुन भी कहा जाता था, बड़े-बड़े ओहदों पर सदियों से कब्जा जमाए हुए थे। अब जापानियों ने यूरोपियों द्वारा की जा रही समुद्री गतिविधियों को गंभीरता से लेना शुरू किया और अठारह सौ पच्चीस में किसी भी विदेशी की जापान की धरती पर आने पर प्रतिबंध लगा दिया। और उनका यह डर और फैसला जायज भी था, क्योंकि वो जानते थे कि कैसे यूरोपियों ने तमाम देशों पर कब्जा कर रखा था। और उनका यह शक और भी पुख्ता हो गया जब उनके पड़ोसी देश चीन में फर्स्ट ओपियम वार यानी पहला अफीम युद्ध शुरू हो गया और इस युद्ध में चीन को यूरोपियों के हाथों शिकस्त खानी पड़ी थी। यह जापान के लिए एक चेतावनी की तरह था। जापान ने खुद को यूरोपियों की साजिश से बचाने की भरपूर कोशिश की, लेकिन वे ज़्यादा दिनों तक विदेशी हमलों से नहीं बच पाए। उन्नीसवीं सदी के मध्य तक आते आते अमेरिका भी प्रशांत महासागर में अपनी रुचि बढ़ाने लगा था और सन अठारह सौ तिरपन में एक अमेरिकी कमांडर पेरी अपने नौसैनिक बेड़े को लेकर जापान के समुद्र में पहुंच गया और जापान को युद्ध की धमकी दे डाली। मजबूरन जापान ने युद्ध को टालने की खातिर अपने दो बंदरगाह अमेरिकी जहाज़ों के लिए खोल दिए और यहीं से शुरुआत होती है जापानी धरती पर विदेशी अतिक्रमण की। इसके बाद एक के बाद एक कई यूरोपियन देश जापान के साथ संधि करते गए और जापान में अपनी पकड़ को मजबूत करने लगे। अठारह सौ चौंसठ में यूरोपियों ने जापान के दो शहरों पर बमबारी कर जापानियों को अपनी ताकत का नमूना पेश किया और धीरे धीरे जापान के आंतरिक मामलों में भी विदेशी ताकतों का दखल बढ़ने लगा। सन अठारह सौ अड़सठ में शोगुन यानी जापानी सैनिक नेताओं का शासन खत्म कर दिया गया और जापान के सम्राट को कठपुतली बनाकर यूरोपियों ने वापस सत्ता उनके हाथ में दे दी। जापानियों के सम्राट ने खुद को मैजी का टाइटल दिया और इस घटना को इतिहास में मेजी रिस्टोरेशन के नाम से जाना जाता है। जापान अब पूरी तरह से पश्चिमी देशों के अधीन हो चुका था। इन देशों के संपर्क में आने के बाद जापानियों ने देखा कि पश्चिमी देशों के लोग कितनी तरक्की कर चुके हैं और ज्ञान विज्ञान के क्षेत्र में कितने आगे थे। इसे देखकर जापानियों ने भी अब पश्चिमी सभ्यता को अपनाना शुरू कर दिया और इससे जापान में विकास की एक नई लहर उठाई, जिसने जापान के आधुनिकीकरण की नींव रख डाली। शुरुआत में तो जापान ने अपना आधुनिकीकरण आत्मरक्षा के तौर पर किया, क्योंकि जापान समझ चुका था कि जब तक वो खुद को यूरोपियों के बराबर नहीं कर लेता तब तक पश्चिमी देश उसे चैन से सांस नहीं लेने देंगे। उन्नीसवीं सदी के अंत तक जापान ने अपनी इंडस्ट्री को मजबूत करना शुरू कर दिया था। इसके अलावा जापान ने अपनी करेंसी और बैंकिंग सुविधाओं को भी बेहतर करना शुरू किया। कोयले की खानें जलाई गई और उद्योग मंत्रालय की स्थापना की। सीमेंट और लोहे के कारखाने लगवाए और यातायात के साधनों का भी तेजी से विकास किया। जापान ने पश्चिमी देशों से सीखकर समुद्री जहाज तैयार किए और बिना यूरोपियों की मदद के बांप से चलने वाले समुद्री बेड़े भी बनवाए और साथ ही जापान ने रेलवे, डाक और तार का भी विकास किया। जापान में जब औद्योगिकरण बढ़ने लगा तो जापान को कच्चे माल की ज़रूरत महसूस होने लगी और फिर बने हुए माल को बेचने के लिए भी बाजार तो चाहिए था, क्योंकि जापान एक छोटा सा देश है और उसके साधन अत्यंत सीमित है। इसलिए अब जापान को भी पश्चिमी तर्ज पर नए बाजारों की तलाश होने लगी थी। और दोस्तों, यहीं से शुरुआत होती है जापान में एक नए अध्याय की, वो था इंपीरियलिज्म यानी कि साम्राज्यवाद। अब जापान दूसरे देशों की तरह अपनी सीमाएं बढ़ाना चाहता था। इसके लिए जापान ने अपनी सेना का सशक्तिकरण करना शुरू कर दिया। अपनी मिलिट्री पावर को मजबूत करने के बाद जापान ने अठारह सौ पचानवे में चीन के खिलाफ जंग का ऐलान कर दिया और चीन को हराकर फार्मोसा आइलैंड यानी आज का ताइवान को जापान में मिला लिया। इसके बाद जापान ने चीन के उस दावे को भी छोड़ने पर मजबूर कर दिया जो वो कोरिया को अपना हिस्सा बताता था, और आगे चलकर उन्नीस सौ पाँच में कोरिया को अपना संरक्षित राष्ट्र घोषित करवा लिया। उन्नीस सौ दो में जापान ने ब्रिटेन के साथ मित्रता की संधि कर ली और इस तरह जापान यूरोपियों के साथ बराबरी करने वाला पहला एशियाई देश बन गया। फिर आता है सन उन्नीस सौ चार, जब जापान ने दक्षिण मंचूरिया को लेकर रूस के साथ युद्ध की शुरुआत कर दी और रूस को भी पराजित कर दिया और मंचूरिया को भी अपने कब्जे में ले लिया। उस समय जापान एकमात्र ऐसा एशियाई देश बन चुका था जो साम्राज्यवादी नीतियों के तहत अपने साम्राज्य को बढ़ा रहा था। रूस को हराकर जापान ने यह साबित कर दिया कि कोई भी गैर गोरा एशियाई देश किसी भी यूरोपीय देश को हरा सकता है। जापान की इस जीत का असर उन तमाम देशों के ऊपर हुआ जिन्हें यूरोपीय देशों ने गुलाम बना रखा था और भारत भी उनमें से ही एक था। जापान का एक सुपर पावर के तौर पर उभर कर आना इस बात का संकेत था कि विश्व में यूरोपियों का बोलबाला अधिक दिनों तक नहीं चलने वाला। और उसी तरह जापान एक पिछड़े हुए देश से एक शक्तिशाली देश के रूप में उभर कर सामने आया। लेकिन वर्ल्ड वार टू के दौरान जापान की एक गलती ने उसे फिर से सालों पीछे धकेल दिया। क्या थी वो गलती, देखेंगे आने वाले एपिसोड में। तब तक के लिए keep watching and keep being jigyasu.